नमस्कार दोस्तों, इस समय आप मेरे साथ आगरा ग्वालियर रोड के रोता चौराहे पर मौजूद हैं। इस समय आपने देखा होगा सोशल मीडिया पर एक नाम बड़ी तेज़ी से फतेहपुर सीकरी सीट पर चल रहा है, जबकि किसी भी दल द्वारा अपने पत्ते नहीं खोले गए हैं, चाहे वो बीजेपी हो या गठबंधन, किसी भी संगठन के कोई भी प्रत्याशी अभी सामने नहीं निकल के आया है। तो वहीं ऐसे पर सोशल मीडिया पर आजकल किसान नेता श्याम सिंह चाहर का नाम तेज़ी से आगे चल रहा है। आइए आज हमारे साथ मौजूद हैं किसान नेता श्याम सिंह चाहर, जानते हैं उनसे क्या कहना है चुनाव के विषय में। सर, आजकल आपका नाम सोशल मीडिया पर बड़ी तेज़ी से फतेहपुर सीकरी सीट पर चल रहा है।
मेरे साथी प्रयास में लगे हुए हैं और हमारा जो कल फैसला होगा, अगर जनता और किसान चाहेंगे तो हम छोटा मोटा चुनाव नहीं लड़ेंगे। अगर मोदी जी दिल्ली से घोषणा करें कि फतेहपुर सीकरी पर लड़ेंगे, मायावती जी घोषणा करें, अखिलेश जी घोषणा करें, यानी हम उनके मुकाबले से लड़ने के लिए तैयार हैं। अगर यहाँ के सांसद या विधायक हमारे मुकाबले पर आते हैं तो वो हमारे मुकाबले को नहीं झेल पाएँगे किसी कीमत पर। क्यों? का हाथी का वजन हाथी झेलता है। मोदी जी को भी पता लग जाएगा कि किसानों के प्रति कितनी घोषणा की, युवाओं के प्रति कितनी घोषणाएँ की, काले धन को लाने के लिए कितनी घोषणाएँ की, यानी घोषणाओं की जवाब आगरा की फतेहपुर सीकरी की जनता उनको दे देगी कि वो कितना झूठ बोलते हैं, कितना सच बोलते हैं। लड़ना है तो मोदी जी के आगे फतेहपुर सीकरी लोकसभा सीट पर लड़ना है। अगर वर्तमान सांसद आते हैं तो हम अपने किसी युवा को आगे लाएँगे। अगर कोई और नया मुल्ला आता है जो कि अगर आगरा से बाहर का आता है तो उसको भरपूर विरोध किया जाएगा। आगरा जनपद में उसे घुसने किसी कीमत पर नहीं दिया जाएगा। हम लड़ेंगे तो उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष के खिलाफ लड़ेंगे, मोदी जी के खिलाफ लड़ेंगे। छोटे युवाओं के हमारा लड़ने का मन भी नहीं करेगा, हम अपने साथियों को लड़ाने का प्रयास भरपूर करेंगे।
क्या माना जा रहा है कि सोशल मीडिया पर जैसे ही आपका नाम तेज़ी से चला, उसी समय गठबंधन की प्रत्याशी सीमा उपाध्याय जी ने फतेहपुर सीकरी सीट से अपना नाम वापस ले लिया, इस पर क्या कहना है आपका?
नहीं नहीं, वो तो उन्हें सीमा जी को पता होगा कि किसान नेताओं के आगे वो रुक पाएँगी या नहीं रुक पाएँगे। अगर उन्हें ये दिखाई दिया कि भाई किसान नेताओं के आगे हम नहीं रुक सकते हैं, तो उन्होंने अपना नाम वापस लेकर के वो इस पार्टी को भी छोड़ करके किसी कहीं दूसरी जगह अपनी तलाश कर रही है, तो ये अच्छा नहीं है। जिसका खाओ उसकी बजाओ तो तो ठीक, अगर कहीं दूसरी जगह जाओगे तो धोबी का कुत्ता घर का न घाट का, कोई भी पार्टी उनको घास नहीं डालेगी। तो ये आने वाला समय है, उनको ईंट का जवाब पत्थर से देगी जनता।
तो क्या फतेहपुर सीकरी सीट पर आपके द्वारा चुनाव मोदी और योगी के अलावा क्या किसी वर्तमान सांसद या अन्य प्रत्याशी के आगे नहीं लड़ा जाएगा?
नहीं, हमारे युवा लड़ेंगे भाई, बराबर का बराबर कैसे लड़ता है? क्या यानी बच्चा अगर बुढ़े से लड़े वो शोभा देगा? यानी जो वर्तमान सांसद हैं तो वो हमारी टक्कर के नहीं है, जिससे हम उनके सामने आए वो ठीक नहीं रहेगा। मोदी जी लड़े, उनके लिए खुला चैलेंज है कि वो आकर के फतेहपुर सीकरी पर लड़े तो हम उनके लिए तन से और मन से युवाओं को लेकर उन्हें हरा के यहाँ से दिल्ली में भेजेंगे। जहाँ से आए वहीं गुजरात में जहाँ के वो सीएम थे, वहीं पर उनको सीएम की क्या चलाई, एक गांव का सदस्य भी नहीं होने देंगे।
तो ये थे हमारे साथ किसान नेता श्याम सिंह चहार, जिनका कहना है कि वह मोदी और मायावती और अखिलेश के सामने चुनाव लड़ने की इच्छा रखते हैं। अगर कोई सांसद है तो हम किसान संगठनों के द्वारा कोई भी नया युवा चेहरा किसानों की तरफ से मैदान में उतारेंगे। चोब सिंह सक्सेना, आगरा।